हेलो फ्रेंड्स वालकम टू रिपी यह लर्निंग हो विद्टेश का स्पोकन इंग्लिश हमने हमारे फॉर्स सेशन के अंदर देखा था की कमांड्स का कैसे यूज़ करते उस ताइम पे मैंने आपको फाइव सेंटेंस की टाइपस बताया था आपको याद होगा फॉर्स क्य क्या था रिक्वेस्ट थर्ड परमीशान फॉर्थ क्वेश्चन सेंटेसिस एंड फिफ्थ सिंपल सेंटेसिस ओके यह अलग-अलग फाइव टाइपस के सेंटेसिस से थीज आर मोस्ली यूज़ इन और डेली रूटिन उसमें से हमने फॉस सीखा था डेली में जो फॉस था तो कमांड का कैसे यूज़ करना हो हमने देखा था और उसके अंदर आपने मुझे पता है कि आप लोगों ने उसका यूज़ करना अपनी रूटिन में शुरू कर दिया होगा और आज हम सेकंड पॉइंट स्टार्ट करने वाले हैं इस आर दा रिक्वेस्ट हो है रिक्वे रिक्वेस्ट करना बहुत easy है कौन सा वर उसके आपड़ेगा प्लीज क्या बॉलना पड़ेगा में प्लीज प्लीज करोगे तो हम क्या सीख पाएगे रिक्वेस्ट चलो ला चरो लैस्ट 119 June quiet करिवेस्ट के से की जाती है ऑक्ए तो पहले है प्लीस हमारे से बड़े लोग है उसको हम request से बुलाते please please help me मुझे मदद करो na okay then please speak loudly थोड़ा जोर से बोलो please speak loudly then please seat here कोई guest आते please seat here मेरबानी करके यहां पे आप बैठो okay then please come here अगर आपको कुछ काम है मम्मी का ताप उसको बोलो कि mom please come here महरबानी करके यहां पे आओ ना okay तो अगर हम please लगाते है sentences के अंदर जो command sentences के अंदर तो क्या बन जाएगे हमारे request sentences क्या बन जाएगे request let's see some more example of request थोड़े और भी example सम्देखते कि जिससे आप आज से ही उसका use करना start करो और अच्छी तरीके से English में बोलना सेख पाओ let's see some examples more please keep quiet कोई आवाज करा दो please keep quiet आवाज करना बंद करो भाई हमें डिस्टर्ब हो रहा है डिस्टर्ब करने क्या बोलना है में don't disturb me okay remind all this type of the sentences please keep quiet महरबानी करके सांती रखो please do your work महरबानी करके अपना काम करो मुझे डिस्टर्ब मत करो please do your work then please eat slowly कोई जल्दी जल्दी खा रहा है तो हम उसको बोल देगे please eat slowly धिरे से खाव आप लोग then please show me महरबानी करके मुझे दिखाओ ना please show me अगर exam है तो exam के अंदर हम क्या करते है अगर आपकी book complete नहीं है तो आप उसको बोले please show me your book मुझे महरबानी करके आपकी book दिखाओ मुझे भी थोड़ा reading करना है ऐसे हम use करते है please show me फिर ऐसे जो please के sentences है ओके हम please switch off the light ऐसे बोलेगे हम please switch off the light अगर lights on है तो हमें बोलना है please switch off this light इस लाइट को बंद करो please go outside महरबानी करके आपकी यहां से जाओ please go outside बाहर जाओ आप लोग ओके देन please have a tea अगर गेस्ट आते है तो मुझे को बोले please have a seat पहले बेठो please have a tea चालो ओके तो please have a tea then please drive fast अगर हमें कहीं पे जल्दी पहुंचना है तो हम ऐसा use कर सकते है please drive fast थोड़ा जल्दी चलाओ ओके तो यह थे अलग अलग type के sentences अगर हमें दूसरी type मदलब की दूसरी तरीके से questions पूछने है ओके तो हम कैसे पूछ सकते है can you please ऐसे हम question पूछके हम उसको request कर सकते है can you please क्या बोलना है can you please उसके थोड़े examples हम देखे can you please help me क्या आप मुझे मदद कर सकोगे can you please help me to learn English English सिखने में क्या आप मुझे मदद करोगे yes can you close the door please can you close the door please महरबानिकर के जराप दरवाजा बंद कर सकोगे तो ऐसे हम इसको questions के form में भी हम request कर सकते है क्या आप ऐसा कर सकोगे मेरे लिए then can you come with me please can you come with me please क्या आप मेरे साथ आओगे can you please keep quiet क्या महरबानिकर क्या आप सांथ रह सकोगे can you give me mobile please can you give me mobile please क्या आप मुझे mobile दोगे आपका can you please give me your mobile like that also we can speak ऐसे भी हम बोल सकते है then can you show me please क्या आप मुझे थुड़ा दिखा सकोगे can you show me please तो ए जो थे इसके नतर हमने क्या यूश किया can you can you please help me can you please come here ऐसे can you please करके भी हम request के questions पूछ के हम request कर सकते हैं अगर आपने मुझे पूछा can you please help me to learn English या I can help you मैं आपको help कर सकता हूँ ओके तो एसे अलग-अलग type की sentences है जो routine में हम बोलते हैं request हम बहुत सारे request करते हैं तो आज आप घर पे क्या करोगे एक list out करो कि कौन से request हम कर सकते हैं और कैसे हम उसको बोल सकते हैं ओके और आज से ही इसका use करना start करो अगर आपको कुछ नए type के video चाहिए आपको English में क्या-क्या सिखना है तो वो आप हमें comment box में लिख के बेजिएगा हम आपके लिए वो videos prepare करेगे and you can also speak in English with RIPI e-Learning Hub and TESCA spoke on English. Thank you.